आज हम बनाएँगे बच्चों का फेवरेट donuts. तो जी हाँ दोस्तों, और इस donuts को हम बनाएँगे ओरियो बिस्किट से बिना गैस जलाए। तो चलिए गाइस करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो hello everyone, welcome back to my channel Kunj ki rasoi. So guys यहाँ पे मैंने जो ओरियो के बिस्किट है ना, वो डोनट बनाने के लिए लिए हैं चार पैकेट। तो मैंने ये सारे पैकेट खोल लिए हैं चारों। तो अब हम क्या करेंगे गाइज़, इसको हम करेंगे साइड में और एक कटोरी ले लेंगे। और जो इसके बीच की जो क्रीम होती है ना, वो वाइट ना होके चॉकलेट वाली है। तो चलिए मैं इसको चॉकलेट क्रीम निकाल लेती हूँ एक कटोरी में। तो ये देखिए इस झटपट से मैं सारी चॉकलेट इसमें से निकाल लूँगी। तो गाइज़ ये देखिए सारी क्रीम हमने निकाल ली है बिस्किट में से। तो चलिए अब मैं इसको साइड में करूँगी और ले लेंगे हम बिस्किट जिसमें से हमने क्रीम निकाल ली थी। तो चलिए अब मैं इनको तोड़ लूँगी। तो ये देखिए गाइस मैं इसको तोड़ लेती हूँ अच्छे से और इसको अच्छे से हम मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से एकदम से फाइन इसका निकाल लेंगे पाउडर। तो ये देखिए गाइस सारे अच्छे से हमारे बिस्किट टूट चुके हैं। तो चलिए मैं इसका एक फाइन पाउडर बना लूँगी। सो गाइज़ ये देखिए हमने फाइन पाउडर एकदम से बना लिया है। तो चलिए मैं एक चम्मच ले लेती हूँ, आपको चम्मच से दिखाती हूँ। तो ये देखिए गाइज़ हमारा एकदम से कितना अच्छे से ये पाउडर बन चुका है, आप देख सकते हैं। तो चलिए बहुत ही अच्छे से इसका पाउडर बन चुका है। अगर आप छानो इसको तो छान सकते हैं, बट ये बहुत ही अच्छे से फाइन हो चुका है। तो यहाँ मैंने एक मिक्सिंग बोल ले लिया है और मिक्सिंग बोल में मैं इसको डाल दूँगी। और ये देखिएगा इस बहुत ही अच्छे से बन चुका है। तो चलिए अब हम इसमें क्या करेंगे, हम ले लेंगे दूध। तो जी हाँ दोस्तों, हम थोड़ा सा दूध लेंगे। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच पहले दूध डाल दूँगी और इस तरीके से, ज़्यादा दूध नहीं डालना है, बस मैं मैंने एक डेढ़ चम्मच डाल के दूध और इसको अच्छे से हम इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, तो हमें इसका डो बनाना है एक, तो इसलिए गाइज़ एकदम से सारा दूध नहीं डालना है, इसमें चम्मच से ही डालना है। तो यहाँ पे मैंने दूसरी चम्मच, तीसरी चम्मच डाल दी। तो यहाँ तीन चम्मच करके मैंने इसमें दूध डाल दिया। अब ये चार चम्मच हो गया। तो चार चम्मच मैंने अच्छे से दूध डाल दिया है। ये देखिए गाइज़, तो इसका हम अच्छे से डो बनाएँगे, आप देख सकते हैं। तो गाइज़ ये देखिए चार चम्मच दूध से कितना अच्छा डो बन गया है। तो आप चार पैकेट बिस्किट में चार चम्मच दूध डाल के और इसको अच्छे से डो बना लेंगे। तो बहुत अच्छे से इसको डो बन गया है। तो चलिए अब हम इसको करेंगे साइड में। अब हम ले लेंगे क्रीम, जो हमने बिस्किट में से क्रीम निकाली थी ना, वो ले लिया हमने। और इसमें भी हम अच्छे से एक चम्मच डाल देंगे दूध। तो ज़्यादा नहीं डालना है, पहले एक एक चम्मच करके डालना है और इसको अच्छे से हम पेस्ट बना लेंगे इसका। ये देखिए इस तरीके से इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। ये देखिए गाइस, तो चलिए मैं इसको अच्छे से झटपट से मिक्स कर लेती हूँ। तो इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड करेंगे क्योंकि ये थिक हो रहा है, तो थोड़ा सा दूध मैं और डाल दूँगी इसमें डेढ़ चम्मच करीब। तो चलिए इसका भी देखिए बहुत ही अच्छे से पेस्ट बन चुका है। तो गाइस इसमें हमें चॉकलेट की ज़रूरत नहीं पड़ी है, हम इसी बिस्किट से हम कोई एक्स्ट्रा खर्चा बिल्कुल नहीं करेंगे, इसी बिस्किट से हम donuts बनाएँगे और इसकी डेकोरेशन करेंगे। तो चलिए गाइस ये देखिए हमारा बहुत ही अच्छे से पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। अगर आप ये नहीं बनाए तो आप चॉकलेट को मेल्ट भी कर सकते हैं।
सो गाइज़ अब हम बनाएँगे विप क्रीम। तो हम घर की चीज़ों से बनाएँगे, कोई भी एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करना है। तो चलिए यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच ले लिए हैं देसी घी के और चार चम्मच हमने ले लिए पिसी हुई चीनी। तो इससे ही हम बहुत ही अच्छे से विप क्रीम बनाएँगे, कोई खर्चा नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैं अच्छे से इसको फेंट लूँगी। तो ये देखिए गाइस आपको पाँच सात मिनट तक अच्छे से फेंटना है, इससे हमारी बहुत ही अच्छी विप क्रीम निकली आएगी, हमारी कोई भी खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही अच्छे से बन जाएगी। तो ये देखिएगा इस कितने अच्छे से हमारी विप क्रीम बन चुकी है। तो ये देखिएगा इसको मैं कंटिन्यू चला रही हूँ पाँच सात मिनट, तो बहुत ही अच्छे से हमारी विप क्रीम बन के तैयार हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं, ये देखिएगा इस कितनी बढ़िया बन गई है ना, एकदम क्रीमी क्रीमी। तो चलिए अब मेरे पास कैंडी का वो था पैकेट, तो यहाँ इसमें मैं कैंडी आई थी तो मैंने वही पैकेट ले लिया। इसकी हम बनाएँगे कोन। तो मैं यहाँ पे चम्मच से इसको अच्छे से भर लेती हूँ और यहाँ एक गिलास ही ले लेती हूँ, इसमें डाल के अच्छे से इसको डाल दूँगी। जितनी भी चिपकी हुई है ना सारी हम इसमें से निकाल के इस पैकेट में हम डाल देंगे और डालने के बाद इसको अच्छे से हम एक रबर बैंड से अच्छे से पैक कर लेंगे, जैसे कोन नहीं होती उस तरीके से इसकी शेप बना लेंगे। ये देखिए गाइस, तो गाइस आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारी ये कोन बन चुकी है। तो चलिए अब मैं इसकी आगे से चोंच होती है ना उसको थोड़ी सी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए तो इसकी हमारी क्रीम एकदम से बन के तैयार हो चुकी है। अब हमने यहाँ पे लगा दिया है नोज़ल, तो ये स्टार वाला नोज़ल है, तो इसकी हम डिज़ाइन बनाएंगे donuts पे। तो ये देखिएगा इस बहुत ही अच्छे से इसको सेट कर दिया है मैंने। चलिए अब बहुत सब चीज़ हमारी तैयार हो चुकी है, तो अब हम डो की तरफ चलते हैं। तो डो भी हमारा एकदम से सॉफ्ट हो चुका है। तो चलिए अब मैं इसको एक लोई बना लेंगे, जैसे लोई नहीं बनाते आटे की रोटी की जो लोई बनाती है, इस तरीके से लोई बना के और इस तरीके से इसको प्रेस कर देना है ऊपर से, और एक उंगली से इसको इस तरीके से गोल गोल कर देना है, ये राउंड शेप कर देना है इस तरीके से, आप देख सकते हैं। तो गाइज़ हमारा donuts बहुत ही अच्छे से बन चुका है, आप देख सकते हैं कितने सुंदर शेप आई है ना। तो बिना गैस जलाए आप इस तरीके से donuts बना सकते हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं देखने में। तो चलिए मैं इसको रख देती हूँ एक प्लेट में और इस तरीके से ही मैं सारे डोनट झटपट झटपट बना लूँगी। तो गाइज़ बहुत ही आसान तरीके से बन जाते हैं, अपने बच्चों को घर पे बनाकर खिला सकते हैं और बच्चे भी इससे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। तो ये देखिए गाइज़ मेरे चार पैकेट में ये मेरे पांच donuts तैयार हो चुके हैं। तो आप भी अपने घर में इस तरीके से बना सकते हैं। तो गाइज़ ये देखिए बातों ही बातों में हमारे पांचों donuts बनके तैयार हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम करेंगे इसकी डेकोरेशन। तो डेकोरेशन के लिए मैंने जो विप क्रीम बनाई है और चॉकलेट जो क्रीम निकली थी ना उसकी हमने बनाई थी, उससे हम इसको तैयार कर लेंगे। तो पहले मैं इसमें विप क्रीम से अच्छे से ये देखिए डेकोरेशन कर लेती हूँ। तो गाइज़ आप देख सकते हैं मैं इस तरीके से इसको घुमा के नोज़ल से इस तरीके से इसको डेकोरेट कर रही हूँ। ये देखिए तो गाइज़ ये बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं, तो आप भी अपने घर में ट्राई करना। तो चलिए एक तो हमारा डोनट तैयार हो चुका है, अब दूसरे डोनट में भी हम इस तरीके से विप क्रीम लगा देंगे। तो गाइज़ बहुत ही टेस्टी बनती है ये और बहुत हेल्दी होती है ये विप क्रीम। ये देखिए गाइज़ तो ये भी अच्छे से हमने लगा दिया है, उसको थोड़ा सा हम चम्मच से सेट कर देंगे। ये देखिए गाइज़ तो ये भी हमारा बहुत ही अच्छे से बन चुके हैं। तो हमारे दो donuts तैयार हो चुके हैं। अब गाइस जो बिस्किट में से क्रीम निकली थी ना, तो उसका हमने जो पेस्ट बनाया था, अब उसका हम donuts बन की डेकोरेट करेंगे। तो पहले मैं एक डोनट उठाऊंगी और इसमें डाल दूंगी, ये देखिए इस तरीके से।
ये देखिए इस तरीके से इसको सेट कर लूँगी। ये देखिए तो इसके चारों तरफ से अच्छे से इसमें ये चॉकलेट क्रीम हम लगा देंगे। ये देखिए अगर आप इसकी ना बनाए तो आप चॉकलेट को भी अच्छे से पिघला के इस तरीके से कर सकते हैं। तो ये देखिए गाइस बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसको भी कर लेंगे। ये देखिए इसी से हम दूसरा भी अच्छे से चॉकलेट लगा देंगे इसकी क्रीम। ये देखिए इस तरीके से तो ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं गाइस और झटपट से आपके बच्चे भी इससे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। अब हम तीसरी को व्हिप क्रीम से डेकोरेट करेंगे। ये देखिए गाइस तो बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। तो इसमें से मैंने नोज़ल निकाल लिया था, ये बिना नोज़ल के बनाया हमने सिंपल तरीके से। तो ये देखिए गाइस बहुत ही अच्छे से इस पर व्हिप क्रीम लग गई है। ये देखिए गाइस आप देख सकते हैं। तो चलिए गाइस अब हम चॉकलेट वाले donuts पे ना क्या करेंगे कि व्हिप क्रीम से डॉट डॉट कर लेंगे, तो इससे ना बहुत ज़्यादा सुंदरता बढ़ जाएगी। तो आप देख सकते हैं एक पे मैंने डॉट डॉट लगा दिए तो बहुत ही अच्छी लग रहे हैं देखने में। तो चलिए मैंने दूसरे पे भी अच्छे से लगा देना है। ये देखिए गाइस तो बहुत ही प्यारे लगते हैं, इससे बच्चे बड़े खुश हो जाते हैं जब सुंदर बन जाते हैं ना। तो ये देखिए गाइस दो तैयार हो चुके हैं। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे कलरफुल स्प्रिंकल। तो जी हाँ दोस्तों, इससे ना डोट्स, donuts पर चार चांद लग जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने सुंदर लग रहे हैं ना देखने में, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं गाइस, बहुत ही यमी लग रहे हैं और खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। तो चलिए मैं इस तरीके से सारे अच्छे से स्प्रिंकल्स लगा देती हूँ। ये देखिए गाइस, तो आप भी अपने घर में इस तरीके से बनाकर अपने बच्चों को खुश कर सकते हैं। बच्चे बहुत पसंद करते हैं इस चीज़ को। तो मेरे बेटे की भी फरमाइश थी, तो मैंने अपने बेटे की फरमाइश पे ये बनाई थी, तो वो तो भाई खुश हो गया था और ये वो कई दिन से बोल रहा था, तो मैंने आज बना दिया था उसके लिए। तो चलिए गाइज़ अब जो लास्ट वाला जो बचा था ना, मैंने क्या करा था, थोड़ा हेल्दी बना दिया। यहाँ मैंने पिस्ता अच्छे से कूट लिया था और इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया, ये देखिए। और इसके ऊपर फिर से हम वो लगा देंगे कलरफुल स्प्रिंकल। तो ये देखिए गाइज़ आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारे donuts बनके तैयार हो चुके हैं, बहुत ही टेस्टी और खूबसूरत। तो देखिए देखिए गाइस कितने यमी लग रहे हैं ना। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, पहले मैं इसको दूसरी प्लेट में सेट कर दिया है। ये देखिए गाइस तो बहुत ही प्यारे लग रहे हैं हमारे donuts. तो चलिए अब मैं इसको फ्रिज में पाँच दस मिनट के लिए
अच्छे से इसको सेट करने रख देते हैं।
ये देखिए गाइस दस मिनट पूरे कंप्लीट हो चुके हैं और हमने फ्रिज में से निकाल लिए, तो बहुत ही अच्छे से सेट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। तो हमारे बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए थे। तो चलिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ कि इसकी क्रीम कितनी अच्छे से सेट हो चुकी है। तो देखिए गाइस बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है और ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ना। तो चलिए अब मैं एक donut उठा के आपको दिखा देती हूँ तोड़ के, ये कितने अच्छे से बन चुका है। तो ये देखिए गाइस, तो गाइस ये देखिए अंदर से भी बहुत ही अच्छे से ये सेट हो चुका है। तो गाइस मैं आपको ये बताऊं कि अगर मार्केट से आप लेने जाओ ना तो एक donut फिफ्टी रुपीज़ का आता है और यहाँ चालीस रुपये में हमारे पांच donut बन के तैयार हो गए। तो कितना फ़ायदा है ना, और झटपट से तैयार हो चुके हैं गाइस, बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगा और ना कोई हमने गैस खर्च करी है। तो बहुत ही आसान तरीके से बन गए। तो आप अपने घर में अपने बच्चों को इस तरीके से बनाकर खिला सकते हैं और बच्चे भी आपके खुश हो जाएंगे।
सो गाइज़ आज की वीडियो हमारी कैसे लगी, हमारे जो ओरियो बिस्किट के donuts आपको कैसे लगे बिना गैस जलाए, बहुत ही सस्ते में चालीस रुपये में पूरे पाँच डोनट बट के तैयार हो गए हैं। तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको हमारी जो रेसिपी donuts की कैसी लगी। और गाइज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अच्छे से बना सकें अपने घर में और बच्चों को बना के खिला सकें और खुश कर सकें और गाइज़ इंजॉय ले सकें। तो गाइज़ फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच. ऐसी सपोर्ट करें, ऐसी बहुत सारा प्यार दें, ढेर सारा प्यार दें। गाइज़ मिलेंगे आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, न्यू वीडियो के साथ। Bye bye, take care, love you.